हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है send Telegram messages from Google Sheets automatically. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप Google Sheets और Telegram के बीच में कनेक्शन बना सकते हैं कि जैसे आप गूगल शीट की रो में कोई नई डिटेल्स एंटर करेंगे तो ऑटोमेटिकली Telegram के चैनल पे एक मैसेज चला जाएगा। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आप गूगल शीट की रो में अपने टास्क की डिटेल्स एंटर करते हैं। अब आप चाहते हैं कि जब भी कोई नए टास्क की डिटेल्स आप उसमें एंटर करें तो ऑटोमेटिकली Telegram के चैनल पे आपके टीम मेंबर्स को एक नोटिफिकेशन चला जाए। तो आप इस पूरी प्रोसेस को ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Google Sheets और Telegram के बीच में कनेक्शन बिल्ड करके, जिसमें हमारा ट्रिगर होगा कोई नई रो ऐड होना Google Sheets में और हमारा एक्शन होगा ऑटोमेटिकली चैनल मैसेज चले जाना Telegram पे। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं एक ऐसा automation Google Sheets और Telegram के बीच में कि जैसे आप गूगल शीट में कोई नई रो ऐड करें तो ऑटोमेटिकली Telegram पे एक मैसेज चला जाए। तो मान लीजिए आप गूगल शीट में अपने नई टास्क की डिटेल्स एंटर करते हैं जो आप असाइन करना चाहते हैं अपने टीम मेंबर्स को। अब आप चाहते हैं कि जैसे आप गूगल शीट की रो में कोई नई टास्क की डिटेल्स एंटर करें तो ऑटोमेटिकली आपके टीम मेंबर्स को एक Telegram मैसेज रिसीव हो जाए, वो भी ऑटोमेटिकली। तो इस पूरे प्रोसेस को आप ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Google Sheets और Telegram के बीच में कनेक्शन बिल्ड करके। चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly की मदद से हम Telegram और Google Sheets के बीच में कनेक्शन आज करेंगे बिल्ड। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसा automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। आपको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे। जैसे आप क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं send Telegram messages from Google Sheets automatically. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। फिर क्लिक करेंगे आप क्रिएट पे। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे आपके सामने ओपन होंगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज, इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स और कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी गूगल शीट की रो में मैं कोई नई टास्क की डिटेल्स एंटर करूं तो ऑटोमेटिकली Telegram के चैनल पे हम मैसेज भेजना चाहते हैं हमारे टीम मेंबर्स को। तो जाऊंगा मैं Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन जो होगी गूगल शीट, और जो हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी वो होगी Telegram। तो सबसे पहले चूज करेंगे हमारी trigger application Google Sheets. Trigger application choose करते हैं हमको चूज करना है ट्रिगर इवेंट। तो ट्रिगर इवेंट हमारा होगा न्यू और updated spreadsheet row. Trigger event का मतलब ये होता है कि जैसे ही हम गूगल शीट में कोई नई रो अपडेट करें या ऐड करें तो हम चाहते हैं कि जो हमारा वर्कफ्लो है वो ट्रिगर हो जाए और सेम डिटेल्स का यूज करके Telegram के चैनल पे एक मैसेज चला जाए। तो देखिए ट्रिगर इवेंट चूज करते ही हमको दिया गया यहाँ पे एक वेबहुक यूआरएल।
वेबहुक यूआरएल का काम होता है दो एप्लीकेशंस के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना, ये एज अ ब्रिज की तरह करता है एक्ट। तो आज ये हमारी मदद करेगा गूगल शीट्स और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करने में। इसका मतलब जो गूगल शीट में हम सारी डिटेल्स एंटर कर रहे हैं टास्क की, इस गूगल शीट को हम इस वेबहुक यूआरएल की मदद से कनेक्ट कर देंगे Pabbly Connect से। इसका मतलब जैसे हम इस गूगल शीट में कोई नई रो ऐड करेंगे, कोई नई टास्क की डिटेल्स एंटर करेंगे, तो ऑटोमेटिकली जो भी डेटा है इस गूगल शीट का वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर इस यूआरएल की मदद से। तो देखिए यहाँ पे हमको सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि कैसे हमको इस यूआरएल का यूज करना है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ। ये यूआरएल आपको यहाँ से करना है कॉपी, जाना है अपनी गूगल शीट पे। गूगल शीट पे जाते ही आपको क्लिक करना है एक्सटेंशंस पे। एक्सटेंशंस पे जाते ही आपको जाना है एड ऑन्स पे, फिर जाना है गेट एड ऑन्स पे। गेट एड ऑन्स पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होगा गूगल वर्क स्पेस मार्केट प्लेस। इसके सर्च बार में आपको सर्च करना है Pabbly Connect webhooks. Pabbly Connect webhooks मेरे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर आपके सिस्टम में ये इंस्टॉल नहीं है तो आप इसको इंस्टॉल करें, तभी आपकी जो गूगल शीट है वो कनेक्ट हो पाएगी Pabbly Connect से। इसको हम करेंगे बंद। जैसे आप Pabbly Connect webhooks अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लेंगे, वापस आप क्लिक करेंगे एक्सटेंशंस पे, तो ये आपको बॉटम पे होने लगेगा शो। इसके इनिशियल सेटअप पे आपको करना है क्लिक। इनिशियल सेटअप पे क्लिक करते ही हमसे पूछ रहा है webhook URL and trigger column. तो जैसा कि आपको याद होगा Pabbly Connect पे हमको एक यूआरएल मिला था, यही सेम यूआरएल हम यहाँ से करेंगे कॉपी, जाएंगे अपनी गूगल शीट पे और इसको यहाँ पे मैं कर दूंगा पेस्ट। इसी यूआरएल की मदद से जो भी डेटा है इस गूगल शीट का वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। फिर आता है ट्रिगर कॉलम। तो देखिए ट्रिगर कॉलम है हमारा कॉलम सी। आप देख सकते हैं मेरी स्प्रेडशीट का जो लास्ट अपडेटेड कॉलम है वो है कॉलम सी। कॉलम सी के बाद कोई भी कॉलम में मैंने कोई डेटा एंटर नहीं किया है, इसलिए जो हमारा ट्रिगर कॉलम होगा वो होगा कॉलम सी। अब देखिए जैसे मैं सेंड टेस्ट पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली इस गूगल शीट का जो डेटा है फर्स्ट रो का वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। तो क्लिक करते हैं सेंड टेस्ट पे और देखिए यहाँ पे लिखा आ रहा है टेस्ट डेटा सेंड सक्सेसफुली। इसका मतलब इस गूगल शीट का जो भी डेटा है वो Pabbly Connect के पास हो चुका है कैप्चर वेबहुक यूआरएल की मदद से। अब हम क्लिक करेंगे सबमिट पे और इसको करेंगे बंद। इसके बाद आपको एक स्टेप और करनी है जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है। आपको वापस क्लिक करना है एक्सटेंशंस पे, जाना है Pabbly Connect webhooks पे और सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन आपको जरूर करना है टिक। इसका मतलब जैसे आप इस गूगल शीट में कोई नई रो में डेटा एंटर करेंगे, कोई नई टास्क की डिटेल्स नई रो में ऐड करेंगे, तो ऑटोमेटिकली वो जो नई रो का डेटा है वो Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर। सेंड ऑन इवेंट का ऑप्शन जैसे ही आप करेंगे टिक। अब हम चलेंगे Pabbly Connect पे और वहां पे हम चेक करेंगे क्या इस रो का डेटा Pabbly Connect के पास कैप्चर हुआ है या नहीं। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। ट्रिगर कॉलम था हमारा कॉलम सी, टास्क का नेम था integration, स्प्रेडशीट का नेम था टेलीग्राम शीट्स और ये थी हमारी ड्यू डेट और इस पर्टिकुलर टीम मेंबर को हमने टास्क किया था असाइन। आप देख सकते हैं सेम जो भी डिटेल्स मैंने ऐड करी थी इस गूगल शीट में, इस गूगल शीट का डेटा Pabbly Connect ने अपने पास कर लिया है कैप्चर। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो वर्क कर रहा है। हमने गूगल शीट्स और Pabbly Connect के बीच में एक ऐसा कनेक्शन बिल्ड कर दिया है कि जैसे हम गूगल शीट की रो में कोई नई डिटेल्स एंटर करेंगे तो इंस्टेंटली उसका रिस्पॉन्स Pabbly Connect के पास हो जाएगा कैप्चर।
अब जो भी डेटा हमको रिसीव हो रहा है गूगल शीट से, इसका यूज करके हम telegram के चैनल पे हमारे टीम मेंबर्स को एक मैसेज भेजना चाहते हैं। तो चलते हैं हमारी एक्शन एप्लीकेशन की ओर और चूज करते हैं यहाँ पे हमारी एक्शन एप्लीकेशन telegram bot. यहाँ से मैंने चूज कर लिया अपनी एक्शन एप्लीकेशन और एक्शन इवेंट पर हम सिलेक्ट करेंगे सेंड अ टेक्स्ट मैसेज और रिप्लाई, क्योंकि हम एक टेक्स्ट मैसेज भेजना चाहते हैं हमारे टीम मेंबर्स को, इसलिए मैंने एक्शन इवेंट पे ये सिलेक्ट किया है। अब telegram के अकाउंट को हम कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect से। तो क्लिक करेंगे हम कनेक्ट पे और जाना हमको ऐड न्यू कनेक्शन पे। ऐड न्यू कनेक्शन पे जाते ही ये हमसे यहाँ पे मांग रहा है एक टोकन। तो देखिए यहाँ पे हमको सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि कैसे हमको ये टोकन करना है जनरेट। मैंने telegram का अकाउंट ऑलरेडी ओपन करके रखा है, telegram वेब के नाम से जो आता है वो मैंने ऑलरेडी ओपन करके रखा है न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं ये है मेरे telegram का अकाउंट। तो देखिए Pabbly Connect के इंस्ट्रक्शन के हिसाब से हमको जाना हमारे telegram के अकाउंट पे और वहाँ पे एक नया बॉट करना है क्रिएट। नए बॉट की मदद से ही जो भी हमारे मैसेजेस रहेंगे वो telegram के चैनल पे हम भेज सकते हैं हमारे टीम मेंबर्स को। तो हमको क्रिएट करना है एक नया बॉट telegram पे। तो देखिए ये बॉट हम कैसे करेंगे क्रिएट, जाएंगे हम हमारे telegram के अकाउंट पे और सर्च बार में आपको सर्च करना है बॉट फादर। बॉट फादर हम करेंगे ओपन और फिर क्लिक करना आपको स्टार्ट पे। स्टार्ट पे क्लिक करते देखिए हमको सारे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि हमको क्या करना है। तो हमको एक नया बॉट करना है जनरेट। तो यहाँ पे मैं सिंपली टाइप कर दूंगा स्लैश एंड then type करूंगा न्यू बॉट और क्लिक करेंगे हम एंटर पे। न्यू बॉट टाइप करते ही हमको इस बॉट को देना है एक नेम। तो मान लीजिए मैं इसको नाम देता हूँ टेस्ट integration 9399, ये हमारे बॉट का नेम। इसके बाद हमको एक यूजर नेम देना है इस बॉट को, जो भी हम बॉट क्रिएट कर रहे हैं telegram के अकाउंट पे, इसको हमको देना है एक यूजर नेम। पर याद रखिएगा जो भी आप यूजर नेम इस बॉट को देंगे उसके आगे आपको अंडरस्कोर बॉट जरूर लगाना है, तभी ये बॉट आपका एक्सेप्ट होगा, तभी ये यूजर नेम आपका एक्सेप्ट होगा। तो मान लीजिए हम इसे नाम देते हैं टेस्ट integration 9399 underscore bot. तो देखिए ये हमारे बॉट का नेम। तो देखिए हमने सक्सेसफुल एक बॉट यहाँ पे जनरेट कर दिया है, टेस्ट integration 9399 underscore bot, ये हमारा यूजर नेम। अब देखिए ये हमको टोकन मिला है इस बॉट का, ये टोकन हम यहाँ से करेंगे कॉपी, यहाँ से कॉपी करके आपको जाना है Pabbly Connect पे और इसको यहाँ पे कर देना पेस्ट। अब जैसे मैं सेव पे क्लिक करूंगा, जो हमारे telegram का अकाउंट है वो कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। नए बॉट की मदद से ही जो भी मैसेजेस रहते हैं telegram के वो हम भेज सकते हैं चैनल पे हमारी टीम के पास। तो देखिए हमने नया बॉट सक्सेसफुली जनरेट कर दिया है। फिर आता है chat ID and text message जो हम भेजना चाहते हैं telegram के चैनल पे। तो देखिए जो नया बॉट हमने जनरेट किया है Pabbly Connect पे, उसको हमको करना है एक्टिव। तो जाऊंगा मैं telegram के अकाउंट पे और देखिए ये था हमारा telegram का अकाउंट और इस पे जो मैंने नया बॉट जनरेट किया था ये है उसका यूजर नेम। इस पे हम करेंगे क्लिक और देखिए टेस्ट integration 9399 के नाम से ये बॉट हो चुका है क्रिएट। अब क्लिक करना आपको स्टार्ट पे और देखिए बॉट यहाँ पे हो चुका है एक्टिव। अब आपको क्या करना है, अब आपको एक ग्रुप क्रिएट करना है जिसपे कि आप एक चैनल मैसेज भेजना चाहते हैं अपने टीम मेंबर्स को।
उस ग्रुप को क्रिएट करके आपको ऐड करने अपने टीम मेंबर्स, और जो बॉट हमने अभी अभी क्रिएट किया है टेस्ट integration 9399, इस बॉट को भी आपको ऐड करना है इस ग्रुप में, और इस सेम बॉट को आपको बनाना है एडमिन उस ग्रुप का। तभी जो भी मैसेज रहेंगे गूगल शीट के वो आपको रिसीव होंगे Telegram के चैनल पे। चलिए यहाँ पे क्रिएट करते हैं एक नया ग्रुप। तो क्लिक करना आपको इस बटन पे और क्लिक करना आपको फिर न्यू ग्रुप पे, और यहाँ से ऐड कर लेना आपका बॉट। तो देखिए बॉट का नाम था हमारा टेस्ट integration 9399, ये बॉट मैंने यहाँ पे कर लिया है ऐड। टीम मेंबर्स भी हम यहाँ पे कर लेते हैं ऐड, तो और भी टीम मेंबर्स मैंने यहाँ पे कर दिए हैं ऐड। फिर आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पे और इस ग्रुप को देना है एक नेम। तो मान लीजिए मैं इसको नेम देता हूँ sales टीम, ये हमारी टीम का नेम। और यहाँ पे मैंने दोनों हमारे टीम मेंबर्स ऐड कर लिए हैं। आप चाहे तो यहाँ पे N number of members add कर सकते हैं जो भी आपके टीम मेंबर्स हैं। पर आप बस इतनी बात याद रखिएगा, जो बॉट आपने क्रिएट किया है उस बॉट को आपको जरूर ऐड करना है उस ग्रुप में और उसको आपको बनाना है एडमिन। तो क्लिक करेंगे हम नेक्स्ट पे और देखिए sales टीम मैंने यहाँ पे सक्सेसफुली कर दी है क्रिएट। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए ये हमारी एक टीम। अब जो भी गूगल शीट पे मैं टास्क ऐड करता हूँ, मैं इस पर्टिकुलर टीम में उसके मैसेज भेजना चाहता हूँ हमारे टीम मेंबर्स को नोटिफाई करने के लिए। तो देखिए सक्सेसफुली यहाँ पे मैंने एक नया ग्रुप कर दिया है क्रिएट। अब देखिए sales टीम हम करते हैं ओपन और देखिए जो टेस्ट integration 9399 जो हमारा बॉट था, इस बॉट को आपको बनाना है एडमिन इस ग्रुप का। तो ये आप करेंगे अपने स्मार्टफोन की मदद से। तो देखिए मैंने इस बॉट को एडमिन बना दिया है। अब जो भी मैसेज हमको रिसीव होंगे गूगल शीट से वो इस पर्टिकुलर बॉट की मदद से इस चैनल पे आ जाएंगे, वो भी ऑटोमेटिकली। अब चलते हैं हम Pabbly Connect पे और सबसे पहले हमको ये करनी है फील्ड फिल चैट आईडी। तो जो ग्रुप अभी हमने क्रिएट किया था Telegram पे, ये सेम ग्रुप sales टीम का, ये यूआरएल की मदद से आपको मिलेगा चैट आईडी। तो आप देख सकते हैं डैश के बाद का जो भी पार्ट है इंक्लूडिंग डैश, ये हमारा चैट आईडी। ये मैं यहाँ से कर लूंगा कॉपी, ये चैट आईडी मैं यहाँ से करूंगा कॉपी, जाऊंगा Pabbly Connect पे और उसको यहाँ पे मैं कर दूंगा पेस्ट। अब देखिए जो भी रिस्पॉन्स हमको मिलेगा गूगल शीट से वो एज अ मैसेज इस पर्टिकुलर ग्रुप पे जाके हो जाएगा सेंड, वो भी ऑटोमेटिकली। तो चैट आईडी मैंने यहाँ पे कर दी है पेस्ट। फिर आता है टेक्स्ट मैसेज। जो टेक्स्ट मैसेज जो आप अपने टीम मेंबर्स को भेजना चाहते हैं वो मैसेज आपको यहाँ पे करना है टाइप। तो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ एक मैसेज। तो देखिए यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया है message, hello your new task is the due date for same is and Pabbly team. अब आप सोच रहे होंगे कि आधा अधूरा मैसेज मैंने क्यों टाइप किया है। तो देखिए यहाँ पे अब हम यूज करेंगे मैपिंग का। जो टास्क हम जिस पर्टिकुलर पर्सन को हमने असाइन किया है उसका नेम, टास्क का नेम और जो ड्यू डेट है टास्क की, वो सारी डिटेल्स हम यहाँ पे करेंगे फिल। तो देखिए ये हम कैसे करेंगे, ये हम करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको गूगल शीट से मिला था इसका यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। तो देखिए हेलो के बाद जिस पर्सन को हमने टास्क असाइन किया है उसका नेम मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप। तो देखिए वो कैसे करेंगे हम, जैसे आप इस फील्ड पे क्लिक करेंगे तो देखिए गूगल शीट्स आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी। इसके ड्रॉप डाउन पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स हमको मिला था ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो देखिए जो पर्सन जिसको हमने टास्क असाइन किया था उनका नाम था जॉन स्टोक्स, वो मैंने यहाँ पे कर दिया मैप।
फिर आता है योर न्यू टास्क इज, इसका मतलब जो टास्क का नेम है अब वो हम यहाँ पे करेंगे मैप। तो टास्क का नेम था Integration, ये मैंने यहाँ पे कर दिया map. Hello John Stokes, your new task is integration, the due date for same is, then हम मैप कर देंगे due date twenty of July 2023 and Pabbly team जो हमारी कंपनी का नेम है। तो देखिए पूरा मैसेज मैंने यहाँ पे कर दिया है ड्राफ्ट। अब देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, ये सेम मैसेज ऑटोमेटिकली हमारे टीम मेंबर्स को हो जाएगा रिसीव Telegram के चैनल पे। तो चलिए क्लिक करते save and send test request के बटन पे। पर उससे पहले आपके मन में दो तीन सवाल जरूर आ रहे होंगे कि ये जो आधा मैसेज है ये मैंने टाइप किया है मैनुअली और जो आधा है उसमें मैंने यूज़ किया है मैपिंग का, और ये मैपिंग का मतलब क्या होता है, ऐसे अनगिनत सवाल आपके मन में आ रहे होंगे। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे मैंने मैपिंग का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है, लाइक जो पर्सन जिसको हमने टास्क असाइन किया है, टास्क का नेम, ड्यू डेट, ये डेटा ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से होता रहेगा चेंज जब भी हमारा वर्कफ्लो करेगा रन। इसका मतलब गूगल शीट की रो में अगर मैं कोई नई टास्क की डिटेल्स एंटर करूंगा और डिफरेंट पर्सन का नेम एंटर करूंगा तो ऑटोमेटिकली वो जो नया डेटा है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, हमारा वर्कफ्लो हो जाएगा ट्रिगर और Telegram के चैनल पे हमारी टीम को ऑटोमेटिकली एक मैसेज हो जाएगा रिसीव। क्योंकि ये जो पूरा automation है केवल आपको एक बार सेटअप करना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा, आपको कोई भी मैनुअल वर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये जो आधा मैसेज है like hello your new task is Pabbly team, ये जो भी चीज़ें मैंने यहाँ पे टाइप करी है ये चीज़ें कभी चेंज नहीं होगी, ये डेटा रहता है हमेशा स्टैटिक, इसलिए मैंने यहाँ पे यूज किया है मैपिंग का। अब सिंपली हम क्लिक करेंगे save and send test request पे, पार्स मोड हम सिलेक्ट करेंगे एचटीएमएल, उसके बाद ये सारी जो फील्ड्स हैं ये मैंडेटरी नहीं है इसलिए हम इसको छोड़ेंगे ब्लैंक। अब save and send test request के बटन पे क्लिक करते ही Telegram के चैनल पे ऑटोमेटिकली हमारी टीम को एक मैसेज हो जाएगा रिसीव। तो क्लिक करते save and send test request की बटन पे और देखिए हमको एपीआई रिस्पांस रिसीव हो चुका है जो कि एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पांस है। इस पर्टिकुलर चैट आईडी पे ऑटोमेटिकली एक मैसेज हो चुका होगा रिसीव जो ग्रुप हमने क्रिएट किया था Telegram पे। तो चलते हैं हमारे Telegram के अकाउंट पे और देखिए यहाँ पे हमको एक मैसेज हो चुका है receive, hello John Stokes, your new task is integration, the due date for same is twentieth of July 2023, Pabbly team. इसका मतलब जो automation हमने बनाया है Pabbly Connect पे इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। सिंपली दो स्टेप पे हमने पूरा automation सेटअप कर दिया जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। जैसे गूगल शीट की रो में आपको नई टास्क की डिटेल्स एंटर करेंगे, इंस्टेंटली Telegram के चैनल पे आपके टीम मेंबर्स को एक मैसेज हो जाएगा रिसीव। तो आइए चेक करते हैं अब इस automation को हम रियल टाइम पे। चलते हैं गूगल शीट पे। मान लीजिए इस बार का जो टास्क है उसका नाम है एसईओ, तो यहाँ पे मैं टास्क की डिटेल्स कर देता हूँ enter, assign to John Root, और जो ड्यू डेट है टास्क की वो है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई 2023। तो देखिए नई टास्क की डिटेल्स मैंने यहाँ पे कर दी है एंटर, और जैसे ही मैंने डिटेल्स यहाँ पे एंटर करी आप देखेंगे Telegram के चैनल पे ऑटोमेटिकली आपकी टीम को एक मैसेज चला जाएगा, वो भी सेम डिटेल्स के साथ। तो चलते हैं Telegram के अकाउंट पे और देखिए इंस्टेंटली यहाँ पे हमको एक मैसेज हो चुका है receive, hello John Root, your new task is SEO, the due date for same is thirty first of July 2023।
Regards Pabbly team. आप देख सकते हैं सेम डिटेल्स मैंने ऐड करी थी गूगल शीट में, उन्हीं डिटेल्स का यूज करके Telegram के चैनल पे हमको एक मैसेज हो चुका है रिसीव। इसका मतलब जो automation हमने बनाया है वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में पूरा automation सेटअप कर दिया है जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। ये एक बहुत ही यूजफुल automation है जिसका इस्तेमाल आप भी कर सकते हैं। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के integration Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.